अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है साथियों, वो आ रही है रेसिडेंसी वॉलेटर को लेकर। तो दोस्तों बताना चाहूँगा, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से, फरवरिया गवर्नमेंट की तरफ से, दोनों ने दोस्तों मिलकर एक कैंपेन चलाई थी जो कि 10 सितंबर 2021 से लेकर 17 फरवरी 2022 तक चलाई थी। जलीबल सोएख एरिया में, अल हसवी एरिया में, खैतान में और भी छोटे छोटे एरियाओं में ये दोस्तों कैंपेन चलाई गई। तो दोस्तों इनमें से लगभग 4032 जो है वो ट्रैफिक वॉलेशन को दर्ज किया गया। लगभग तीन हज़ार तिरासी दो रेसिडेंसी वॉलेटर और लेबर लॉ का दोस्तों उल्लंघन करने के लिए पकड़ा गया। लगभग दोस्तों बताना चाहूँगा, स्ट्रीट वेंडर जो है वो जो वहाँ पे नियम को अनफॉलो करते थे 233 लोगों को पकड़ा गया। और एक, एक हज़ार पच्चीस एक्सपर्ट को ऐसे पकड़ा गया जिनका वीज़ा एक्सपायर हो चुका था, उसके बावजूद भी वो लोग कुवैत में रह रहे हैं और वीज़ा को वो लोग वहाँ पे रेन्यू भी नहीं कर रहे थे, उसके बाद भी वो लोग वहाँ पे रह रहे थे। तो दोस्तों कुल मिला के लगभग आठ से नौ हज़ार लोगों को पकड़ा गया है बहुत। और दोस्तों कुछ लोगों को ऐसा पकड़ा गया है जो कि जो कि दोस्तों ड्रग केस में लगभग उनसठ लोगों को ऐसा पकड़ा गया था जो कि ड्रग केस में थे। और कुछ लोगों को ऐसा पकड़ा गया कि आइडेंटिफिकेशन उसके पास कोई भी नहीं पाया गया, यानी दोस्तों कोई भी आईडी वगैरह उसके पास नहीं थी। लगभग ऐसे 645 लोगों को पकड़ा गया है। तो साथियों ये कैंपेन जो है वो बहुत ही बड़ी कैंपेन चलाई गई थी चलाई गई थी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से बहुत सारे एरियाओं में। तो सभी दोस्तों बहुत सारे लोगों को पेनल्टी वगैरह भी लगाई गई है और बहुत से लोगों को वहाँ पे जुर्माना लगा के छोड़ा भी गया है। अगली खबर के साथ ही चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से आ रही थी। साथियों मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से दोस्तों बताया गया है कि जितनी भी कुवैत में अभी स्कूल वगैरह हैं, चाहे वो छोटे बच्चों की हो व सीनियर के स्कूल के बच्चे हो, सभी स्कूल को जैसा कि आप लोगों को पता है कि खोल दिया गया है। तो अब दोस्तों बताया ये जा रहा है कि बहुत सारे गवर्नमेंट स्कूल ऐसे हैं जहां पे लेक ऑफ डेस्क यानी बेंच वगैरह की कमी है, चेयर वगैरह की कमी है, जिसकी वजह से दोस्तों वहाँ पे गवर्नमेंट जो है इस मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से दोस्तों कंप्लेन किया गया किया गया कि जल्द से जल्द इन सभी चीज़ों का इंतज़ाम किया जाए ताकि बच्चों को पढ़ाया जा सके। क्योंकि साथ ही स्टूडेंट की जो है एडमिशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है, क्योंकि दो सालों से लगभग स्कूल बंद था, जिसके वजह से दोस्तों वहाँ पे काफ़ी चीज़ वहाँ पे टूट टूट गया था, जिसको लेकर वहाँ पे बच्चों को बैठने वगैरह में दिक्कतें हो रही है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही वो काफ़ी दर्दनाक खबर है साथियों। जैसे जैसा कि साथियों मैंने कल के वीडियो में आपको बताया था कि दो बेटी जो है, दो बेटी को गिरफ्तार किया गया अपनी माँ अपनी माँ को ही कत्ल करने के जुर्म में। तो दोस्तों दोनों को गिरफ्तार किया गया था, दोनों बेटियों को। और दोस्तों जब उनसे पुलिस टॉर्चर की तो दोस्तों वो वो अपने जुर्म को वो कबूल कर ली है। दोनों बेटी दोस्तों क्या की थी, अपने माँ को एक गार्डन में वो गाड़ दी थी। तो पुलिस के द्वारा दोस्तों उस गार्डन में गया गया, साथ में ले जाया गया और जहाँ पे वो गाड़ी थी उसकी बॉडी को फिलहाल वहाँ पे निकाला गया और उनकी वहाँ पे मिट्टी मस्जिद की गई। और दोस्तों इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुवैत में कितना ज़्यादा क्राइम रेट बढ़ गया है। दोस्तों कुछ दिन पहले ही अभी तीन लोगों की हत्या की गई थी जो एक इंडियन इंडियन शख्स के द्वारा मारा गया था, एक ही फैमिली के तीन शख्स। और दोस्तों अब ये घटना अभी सुनने को मिल रहा है कि एक दो बेटियों ने ही अपने माँ का कत्ल कर दिया।
अगली खबर के साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों वो deputy prime minister, ministry of oil, ministry of electricity, water, renewable energy doctor Mohammed Al Farid साहब से आ रही है। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसी जगह हैं कुवैत में जो कि साइड एरिया में, तो वहाँ पे ऊपर में बड़े बड़े टावर में दोस्तों बिजली की लाइन ऊपर से पास किया हुआ आपको देखने को मिलता होगा। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों के द्वारा कंप्लेन किया गया था कि ये जो बिजली का तार जो पास हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज का है, इसके वजह से गिरने पे नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों वहाँ फिर प्रशिक्षण के दौरान ये बताया गया कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये तार नहीं गिरेगा, ना ही गिरने पे दोस्तों ये किसी को नुकसान देगा, क्योंकि जैसे ही ये तार जो है वो कटता है ऑटोमेटिक सभी का लाइट जो है वो चला जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों सभी को निश्चिंत रहने के लिए कहा गया। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।